माँ शैलपुत्री कौन है, इसकी सरल और उत्तम विधि से पूजा कैसी करनी चाहिए, चलिए जानते हैं इस Dibya katha चैनल के माध्यम से। नवरात्र के पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है। इन्हें नवदुर्गा में प्रथम दुर्गा माना जाता है। पर्वतराज हिमालय के घर में यह पुत्री के रूप में जन्मी थी, इसलिए इन्हें सैलपुत्री कहा जाती है। माँ के इस रूप में दाहिने हाथ में त्रिशूल और बाएं हाथ में कमल पुष्प है। यह माँ की इस रूप स्वरूप का दर्शन करने से सौभाग्य और शांति का प्रतीक मानी जाती है। ऐसी मान्यता है कि शैलपुत्री के विधि पूर्वक पूजा करने से मन कभी भी अशांत नहीं रहता और घर में सौभाग्य की आगमन होती है। चलिए दोस्तों, आप सभी को कैसी करनी चाहिए माता रानी की पूजा। कहते हैं कि सुबह स्नान होकर स्वच्छ निवित्र होकर आप क्या करने, एक पूजा स्थल पर जाइए, उस पर माता रानी की एक फ़ोटो ले आइए। फ़ोटो लेकर और एक चौकी लगाइए, उस पर लाल कपड़ा बिछाकर माता रानी के रखिए। आप भी एक आसन पर बैठ जाइए। उसके बाद आप अपनी अपनी सामग्री अनुसार अक्षत, फूल, धूप, गंध, इन सभी वस्तुओं को एक एक ठाम करके बाद आप एक घी का दीपक जलाइए। घी के दीपक जलाने के बाद आप शंख भी बजाना पड़ेगा, शंख शंख भी रख लीजिए और उसके बाद घंटी भी रख लीजिए। और इसके ये प्रोसेस सब कंप्लीट होने के बाद आप क्या करना है, आप माता का ध्यान करें। अब माता का ध्यान करने के बाद आप माता का आरती करें। आरती करने के बाद और माता का इस मंत्र का आप 108 बार जरूर जप लेना चाहिए। माँ का ये मंत्र है ओम ऐं ह्रीं क्लीं शैलपुत्री नमः। इस मंत्र का माँ शैलपुत्री का मंत्र है। इस मंत्र से जपने से माँ की असीम कृपा प्राप्त होती और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। कहा जाता है इस मंत्र माँ की अत्यंत प्रिय है। और इसके बाद आप क्या करें, माँ से क्षमा प्रार्थना करें। कैसी क्षमा प्रार्थना करनी चाहिए कि हे माँ, आप तो जगत जननी है, परमेश्वरी है, आनंददायिनी है, विशाल हृदय वाली है और जगत जननी है, जगदम्बा है। माँ हमसे जो भी गलती हो गई हो माँ कृपा करके क्षमा करे। या कि आप ऐसे भी कह सकते हैं कि हे माँ, मैंने जो मंत्रहीन, क्रियाहीन, भक्तिहीन पूजन किया है माँ आपकी कृपा से पूर्ण हो। हे दयामय, हे करुणामय, जो भी हमसे बना हो माँ, मैं आपके चरणों में समर्पित करता हूँ, कृपा करके आप स्वीकार करिए। आप तो क्षमाशील है, महामाया है, परमेश्वरी है, दयामय है। आपके शरण में जो आता है उसे आप उसे सदगति प्राप्त होती है। माँ मुझ पर खूब कृपा करिए, ऐसी प्रार्थना करें। आप सभी को माता का आशीर्वाद अवश्य मिलेगा। जय माता रानी।